हलो फ्रेंट्स मैं हूँ अनुशुर आप देख रहे हैं न्यूस24 का यूट्यूब चैनल आज हम किसी ख़बर के बार में बात नहीं करेंगे बलकि कुछ ऐसी चीजों के बार में बात करेंगे जिसे हम रोजाना देखते तो हैं लेकिन उसके बार में जानते कमी है क्या आपने कभी प्रधान मंत्री मोदी के रैलियो को नोटिस किया है उनके साथ होते हैं कुछ SPG के गाड्स जो उनकी सिक्योरिटी करते हैं अगर देखा है तो आपने उनके हातों में काला ब्रीफ केस भी देखा होगा लेकिन क्या होता है इस ब्रीफ केस में क्या आपने कभी सोचा है अगर आप कहेंगे कि इसमें होता होगा गन या फिर बुलेट प्रूफ जैकेट या फिर नूइकलियर कोट या ज़रूरी डॉक्युमेंट्स तो आप गलत है प्रधान मंत्री के बॉडिगाड के पास जो ब्रीफ केस होता है वो एक तरह से परमाडू बटन होता है मतला Portable Bulletproof Shield या Portable Folded Ballistic Shield जिसे प्रधान मंत्री के साथ चल रहे बॉडिगाड अपने हाथ में रखता है इसका material बहुत पतला होता है और खुलने के बाद एक इनसान की पूरी body को cover कर लेता है जिसे हमले के दौरान खोला जाता है जब भी सुरक्षबल कोई संदिक्त गतिवीधी देखते हैं तो इस briefcase को खोल लेते हैं इसके लाबा इस briefcase में secret pocket भी होती है जिसमें पिस्टल रखने की जगह होती है भारत की तरह दूसरे देशों में भी प्रधान मंत्री राष्टपती जैसे बड़े ओहदों पर बैठे लीडर्स के अपने bodyguard होते हैं और उनके पास भी एक आला briefcase होता है लेकिन अमेरिका और रूस जैसे देशों में ये nuclear briefcase केस कहलाता है इसे अमेरिका के राष्टपती अपने पास हमेशा रखते हैं जिसमें संचार उपकरण होते हैं जो ने परमाडू हमले की इजाज़त देता है रेपोर्ट्स के मताबिक 1962 के बाद से अमेरिका के हर राष्टपती के साथ ये nuclear football साथ होता है इसे इस उदेश्य से त्यार किया गया तकि अमेरिकी राष्टपती के पास हमेशा परमाडू युद्ध के विकल्प मौजूद रहे इसके लावा इस बैग में 75 पेज की एक किताब भी होती है जिसमें अमेरिका के परमाडू हमले की पूरी होजना और टार्गेट की पूरी जानकारी होती है तो उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो जल्दी सा इस वीडियो को लाइक करे शेयर करे और हाँ अगर आपके पास भी ऐसा कोई भी इंटरेस्टिंग अनोन फैक्ट है तो कॉमेंट बॉक्स पर हमें जरूर बताए नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है योज़ 24